हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको RTGS के बारे में सब कुछ बताने वाला हूं कि HDFC bank का RTGS सिस्टम होता क्या है, इसके कौन-कौन से बेनिफिट्स होते हैं, कौन-कौन से Charges होते हैं। वेल गाइस, चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। वेल गाइस, चलिए अब मैं यहाँ पर आपको काफ़ी आसानी तरीके से सबसे पहले इसके फुल फॉर्म के बारे में बता देता हूँ। वेल गाइस, इसका फुल फॉर्म होता है real time Gross Settlement. जैसा कि नाम से ही आपको पता चल जा रहा है, यानी कि यदि आप किसी के अकाउंट में RTGS करते हो तो वेल गाइस उसके अकाउंट में तुरंत ही क्रेडिट हो जाएंगे। बात करें इसके बेनिफिट के बारे में तो गाइस आप इसके माध्यम से काफ़ी आसानी तरीके से अपना एक सिक्योर ट्रांजेक्शन काफ़ी आसानी तरीके से कर पाएंगे। बात करें गाइस अगले बेनिफिट के बारे में तो गाइस अगला बेनिफिट हाई वैल्यू ट्रांजेक्शन के बारे में होने वाला है। यदि आपको किसी के अकाउंट में RTGS ट्रांजैक्शन करना है तो यदि वह अमाउंट 2 लाख के ऊपर है तभी आप काफ़ी आसानी तरीके से RTGS ट्रांजैक्शन कर पाओगे। और गाइज आप पर डे 50 लाख रुपए तक का RTGS काफ़ी आसानी तरीके से कर पाओगे। बात करें गाइज अगले बेनिफिट के बारे में तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जैसे ही आप किसी के अकाउंट में RTGS करते हो तो यहाँ पर यदि आप 10:55 पे कर रहे हो तो उसके अकाउंट में इंस्टेंट ही 10:55 पर काफ़ी आसानी तरीके से उसके अकाउंट में पैसे सेटल हो जाते हैं। बात करें गाइज अगले बेनिफिट के बारे में तो गाइज आप काफ़ी आसानी तरीके से अपने ब्रांच के माध्यम से या फिर net banking के माध्यम से काफ़ी आसानी तरीके से कर पाएंगे। वेल गाइज बात करें फी और Charges के बारे में तो यहाँ पर मैं आपको काफ़ी आसानी तरीके से बता देता हूँ कि आपको यहाँ पर RTGS पर कितना चार्ज देना पड़ेगा। तो गाइज बात करें इसके लिमिट के बारे में तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि आप यहाँ पर कम से कम 2 लाख रुपए तक का, कम से कम यदि 2 लाख रुपए के ऊपर का ट्रांजेक्शन करना है तभी आप RTGS ट्रांजेक्शन कर सकते हो। फी और Charges के बारे में बात करूं तो यहाँ पर आपको 15 रुपये का चार्ज देना पड़ेगा। वेल गाइस बात करें इसके लिमिट के बारे में तो यहाँ पर मैं आपको काफ़ी आसानी तरीके से बताना चाहता हूँ। वेल गाइस बात करें अगले पॉइंट के बारे में तो यदि आप net banking या mobile banking की सहायता से, अ, RTGS ट्रांजैक्शन करते हैं तो आप मिनिमम में 2 लाख रुपए या फिर मैक्सिमम में पर डे 50 लाख रुपए तक का ट्रांजैक्शन काफ़ी आसानी तरीके से कर पाएंगे। यदि आप ब्रांच के माध्यम से करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर इसकी कोई लिमिट नहीं दी हुई है। बात करें इस टाइमिंग के बारे में तो यदि आपको RTGS ट्रांजैक्शन करना है तो आप यहाँ पर काफ़ी आसानी तरीके से 24/7 चाहे जब कर सकते हो। इसके अलावा गाइज आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि यदि रात में 11:30 बजे से लेकर बारह बज के तीस मिनट ए एम तक आप RTGS ट्रांजैक्शन नहीं कर पाओगे। इसके अलावा गाइज आप चाहे जब RTGS ट्रांजैक्शन काफ़ी आसानी तरीके से कर पाओगे। वेल गाइज आपने देखा कि मैंने कितनी आसानी से आज के इस वीडियो में RTGS ट्रांजैक्शन के बारे में आपको सब कुछ बता दिया कि RTGS ट्रांजैक्शन होता क्या है, इसके कौन-कौन से बेनिफिट्स होते हैं, इसके कौन-कौन से Charges होते हैं, लिमिटेशन क्या-क्या होती है। वेल गाइज आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वेल गाइज यदि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। यदि चैनल पर पहली बार आए हो तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वेल गाइज इसी प्रकार के वीडियो के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
There's nobody else.